BPSC का कल हम ग्यारह पेज में हम कंप्लीट किए थे,
पेज में हम कंप्लीट किए थे, उसको कंटिन्यू करते हैं।
उसको कंटिन्यू करते हैं। एक सेकेंड, चलिए स्टार्ट करते हैं। कल ये सारे मिक्स रहेगा, मतलब ये साइंस का कल ग्यारह पेज जो आपको एक सौ सात पेजों का दिए हैं उसको ऑलरेडी रिवाइज कीजिए, क्योंकि BPSC प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन उठाता है। तो स्टार्ट करते हैं। विश्राम के समय में मानव हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? जब आप लोग सोते हैं तो कितने बार धड़केगा? तो बहत्तर बार। वन लाइनर फॉर्मेट फॉर्मेट में है तो तेज़ी से हम करेंगे, बाद में इसको रिकॉर्डेड आप सुन लीजिएगा। पृथ्वी सूर्य इर्द गिर्द यानी सूर्य पृथ्वी के सूर्य जो होता है, पृथ्वी पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द घूमती है। यह सिद्धांत सर्वप्रथम या सर्वोत्तम आधार क्या होता है? तो ऋतुओं का बनना होता है। फिर से बताते हैं, पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द घूमती है, आपको पता है इसमें पृथ्वी जो सूर्य के इर्द गिर्द घूमती है, इस सिद्धांत सर्वोत्तम आधार बनता है ऋतुओं का बनना। जो जीव अपना भोजन स्वयं बनाता है स्वपोषी होता है। इससे TRE में क्वेश्चन आया भी था। दूध यानी दूध जो क्या है, एक कोलाइडल विलयन है। अंतरिक्ष में सर्वप्रथम जाने वाला मानव का नाम क्या है? तो यूरी गार्गिन के नाम से जानते हैं इसको। अंतरिक्ष में सर्वप्रथम जाने वाला मानव का नाम क्या है? Yuri Gagarin. प्रथम अंतरिक्ष यान कौन था? तो स्पुतनिक वन है, स्पुतनिक वन है। एक दिन में मनुष्य कितनी बार सांस लेता है? तो लगभग बाईस हजार बार सांस लेता है। कितनी बार? बाईस हजार। प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या था? आर्यभट्ट। अम्ल वर्षा किस गैस के वायु में रहने के कारण होते हैं? एन टू और ओ थ्री के कारण होता है। विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। खाद में आयोडीन की कमी से होने वाली बीमारी घेंघा, जो इजी है उसको तेज करेंगे कंप्लीट। मुख्य विधि जिसके द्वारा वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड कम हो होती है क्या कहलाती है? फोटोसिंथेसिस कहलाता है। फिर से बताते हैं, मुख्य विधि जिसके द्वारा वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है वो कहलाता है फोटोसिंथेसिस कहलाता है। कोशिका सिद्धांत किनके द्वारा दिया गया है? तो कोशिका सिद्धांत अगर कहेगा, सेल थ्योरी जिसको कहते हैं इंग्लिश में, तो स्वीडन एंड स्वान याद रखिएगा। पूरा नाम है M J Schleiden and U Schwann, okay, Schwann द्वारा कब किया गया था? अठारह सौ अड़तीस और उनचालीस में। बोमेन का कैप्सूल किससे संबंधित है? गुर्दे से है। और इंसुलिन की खोज किसने की थी? एम जी वेटिंग द्वारा, M G sorry F G Banting. Banting याद रखिए, इंसुलिन बेटिंग। इंसुलिन किसके लिए जरूरत है? जो शुगर है उसमें आपको ग्लूकोज के फॉर्मेट में ऊर्जा प्रदान करने के लिए यानी काम करता है। इंसुलिन आपको शुगर मेंटेनेंस के लिए, संतुलित करने के लिए आपका शरीर में छोटी हाथ के बाद इसका यूज होता है। कौन सा वातावरण के लिए अजैविक कारण है? वो ताप है। फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में अंतिम उत्पाद क्या होता है? ग्लूकोज होता है। प्रथम बार मंगल ग्रह पर उतरने वाला अंतरिक्ष यान कौन था? तो उसका नाम था पाथफाइंडर।
कुछ क्वेश्चन आप पूछेंगे तो आप तैयार रहिएगा। हीमोफीलिया क्या है? तो जेनेटिक बीमारी है। कौन सा वस्तु में लोच का सर्वोच्च गुणांक होता है? इस्पात होता है। जल से भरे विकार में या बीकर में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब पूरा बर्फ गल जाएगा तो उस, उसमें क्या होगा? आंसर बताइएगा। बर्फ मतलब जल का स्तर समान रहेगा या फिर बढ़ जाएगा, घट जाएगा? ये क्वेश्चन आया था इसलिए पूछ रहा हूँ, सभी लोग बताइएगा। जल का स्तर क्या रहेगा, बढ़ जाएगा, घटेगा या फिर समान स्तर रहेगा? सोच नहीं गए सभी लोग। वेरी गुड, नेक्स्ट चलिए बता देते हैं, इसका आंसर रहेगा समान स्तर रहेगा। फिर से बताते हैं क्योंकि इसमें जो है जल से भरे बीकर में यानी एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब पूरा बर्फ जो है गल जाएगा यानी, यानी पानी बन जाएगा तो बल जल का स्तर सेम ही रहेगा, क्योंकि उसमें आयतन जो रहता है उसका वॉल्यूम जो रहता है ऑलरेडी वही रहेगा जो उसमें था। मान लीजिए वो पाँच मिली लीटर का है बर्फ़ और छोटा सा टुकड़ा है तो वो जाकर के सेम वही उतना जगह छे रखेगा, कुछ अलग से नहीं लाएगा, तो सेम स्तर रहेगा, याद रहेगा। और ये क्वेश्चन बॉयज में आपका TRE 1 में पूछा गया था 24 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट में, जिसमें उसमें चेंज कर दिया था, जल के स्तर की जगह उसमें केरोसिन या तेल का ही उपयोग कर दिया गया था, तो उसमें घटेगा, ठीक है, उसमें स्तर में घटेगा। एक बार क्वेश्चन BPSC के प्रीवियस ईयर वाला जरूर देखिएगा। और इस बार जो जितने भी, चाहे आप पीआरटी के लिए जा रहे हैं या सिक्स टू एट के लिए जा रहे हैं, नाइन से ट्वेल्थ के लिए जा रहे हैं, कम से कम जीके का पोर्शन जो फोर्टी नंबर मार्क्स है उस क्वेश्चन को YOUTUBE से लिंक लेकर उठा करके हम दे देंगे, या फिर आप खुद भी सर्च कर करके इस ग्रुप में भेज दीजिएगा जो सभी लोग के लिए ओपन है, एक बार जरूर देख लीजिएगा। गैस फॉर्मूला जो है आपका गैस समीकरण पीवी बराबर आरटी होता है, भी का अर्थ होता है आयतन, एक मोल गैस, एक मोल गैस होता है। आयत तापमान के समान रूप से बढ़ने पर कौन सी वस्तु सबसे अधिक फैलती है? कौन फैलेगा तो बताइएगा, ठोस फैलेगा, गैस या द्रव? Gas, very good. द्रव कोई बता रहे थे सुरुचि जी, ओके, सभी लोग गैस पर है जी। तापमान अगर बढ़ेंगे यानी टेम्परेचर बढ़ेगा, आप सिंपल भाषा में जब देखते होंगे गर्मी के टाइम में तो अब सॉरी बाहर का तो गैस छोड़िए, अंदर का गैस निकलना शुरू हो जाता है, यानी कि पूरा बाष्प निकलता है वेपराइजेशन होकर के पसीने के रूप में। ये इसका याद रखिएगा, मैंने रो भाषा बता दी। बादलों की गरज सुनाई देने से पहले बिजली की चमक दिखाई क्यों पड़ती है? क्योंकि प्रकाश की गति ध्वनि की गति से अधिक होती है। अब तेजी से करेंगे। श्रृंगार मेज में किस प्रकार का शीशा इस्तेमाल किया जाता है? तो समतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। साधारणतः उपयोग होने वाली बिजली के बल्ब में कौन सी गैस भरी होती है? तो नियोन का और निंगो नियोन, ठीक है। नेक्स्ट है रेडियो आर्गन होगा, बिल्कुल जी बिल्कुल आर्गन होगा। रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? बेकरल ने की थी। दिन रात कैसे होता है? पृथ्वी के घूर्णन के कारण। चलिए इससे पता चलता है आप लोग जागरूक हैं। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा होगा? शनि होगा, बृहस्पति होगा? सबसे बड़ा ग्रह आपका होगा बृहस्पति। पहला अंतरिक्ष यात्री कौन था? गुड़, ये रिपीटेड है, यूरी गार्गिन। पानी में फिटकरी क्यों मिलाई जाती है? तो सेंटीमेंटेशन दर बढ़ाने के लिए। एक संतुलित रसायन समीकरण किसके अनुरूप होता है? तो पिंड संचरण के नियम के अनुसार। किसने यह अवधारणा रक्त की चार्ज इकाई मैटर से जुड़ी हुई है? तो स्टोरिन द्वारा। कौन सी वस्तुएं बिजली की ठोस रूप से जोड़ जोड़ सकती है? तो ग्रेफाइट। कौन सी वस्तु जो है बिजली को ठोस रूप से जोड़ सकती है? वो ग्रेफाइट है। कौन हमेशा पूर्ण संख्या में रहता है? तो वो परमाणु संख्या हमेशा पूर्ण संख्या में रहेगा। समान तापमान एवं दबाव की स्थिति में सभी गैसों की समान आयतन में वस्तुओं या अणुओं की संख्या समान होती है। यह कथन किसने कहा था? एवोगाड्रो ने कहा था। फिर से बता देते हैं, समान तापमान एवं दबाव यानी प्रेशर की स्थिति में सभी गैसों की समान आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है। यह कथन एवोगाड्रो ने कहा था। एवोगाड्रो का नंबर याद रखिएगा। कार्बन मोनोऑक्साइड हेमोग्लोबिन से मिलकर के एक ऐसा मिश्रण बनाता है जो रक्त की ऑक्सीजन ग्रहण करने से रोक देता है। यह मिश्रण किस क्या का नाम क्या है? तो कार्बो ऑक्सी कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन कहलाता है। बाह्य कण लक्षण किसमें होते हैं? तो स्तन स्तनपाइयों में पाए जाते हैं। स्तनपाई यानी जिसमें बाल हो और कान हो, ये सारे स्तनपाई में आते हैं, जिसे हम लोग स्तनपाई मैमल्स इंग्लिश में कहते हैं। पेस्चराइजेशन का अर्थ होता है, पेस्चराइजेशन का अर्थ किसमें कितने में होगा? तो 62 डिग्री पर होगा, 30 मिनट तक जल एवं दूध को गर्म करना, इसको पेस्चराइजेशन का होता है। फूलगोभी का किस अंश को खाया जाता है? तो पुष्प को हम लोग खाते हैं, पुष्प रचना। और कपास से रेशे कहाँ से मिलते हैं? तो कपास को रेशे बीज से प्राप्त होता है। कहाँ से? बीज से। प्रकाश संश्लेषण के द्वारा विस्तृत ऑक्सीजन कहाँ से आता है? तो जल से आता है। अल्कोहलिक फर्मेंटेशन का अंतिम उत्पाद क्या है? तो अंतिम उत्पाद है ethyl alcohol and lactic acid. फिर से बता देते हैं, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन का अंतिम उत्पाद क्या है? इथाइल अल्कोहल अथवा लैक्टिक एसिड। एंजाइम किसमें उस अनुपस्थित होते हैं? अनुपस्थित मतलब उपस्थित नहीं है, नहीं है। तो एंजाइम किसमें अनुपस्थित होता है? तो वायरस में नहीं होता है एंजाइम, ठीक है। एंजाइम मैंने इसके बारे में ऑलरेडी मैं अभी चर्चा की है, जो कि शुगर को मेंटेन करने का काम करता है आफ्टर छोटी छोटी आंत में जो खाना पचने के बाद। भारत में टिड्डी दल अंडे कहाँ होती है? राजस्थान में होती है टिड्डी दल अंडे, ये राजस्थान में। विकास सिद्धांत के क्रमवार व्याख्या करने का श्रेय किसको जाता है? तो चार्ल्स डार्विन को। पशु की पहली जाति जो पाली गई प्रतीत होता है वह क्या है? तो सबसे पहला पालतू है वो आपका कुत्ता है। एक वस्तु का जड़त्व की प्रत्यक्ष निर्भरता किस पर है? तो द्रव्यमान पर। एक वस्तु का अधिकतम वजन कहाँ पर होगा? तो पृथ्वी के ध्रुव पर होगा। दो रेल संधियों बीच अंतराल क्यों रखा जाता है? रेखीय विस्तार को समायोजित करने के लिए। कई वस्तुएं निम्न अधिक निम्न तापमान पर अपने विद्युतीय प्रतिरोध खो बैठते हैं। इन वस्तुओं को क्या कहते हैं? इसे अधिचालक कहते हैं। कई वस्तुएं अधिक निम्न तापमान पर अपने विद्युतीय प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस को खो देता है, इन वस्तुओं को अतिचालक कहते हैं। यदि किसी तत्व में विद्युत धारा को दुगुना कर दिया जाता है तो उसके उत्पादित उष्मा कितनी होगी? उसका उष्मा कितना होगा और बताइएगा, इसका उष्मा हो जाएगा चार गुना हो जाएगा। ठीक है, विद्युत धारा को यानी आई को दो गुना किया है तो इसका उष्मा हो जाएगा क्यू आपका चार गुना। कौन सा कण परमाणु के द्रव्यमान को निर्धारित करता है? तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन करता है परमाणु द्रव्यमान को, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। नेक्स्ट है, नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल प्रयोग क्यों होता है? भारी जल क्यों प्रयोग होता है? तो क्योंकि द्रुत न्यूट्रॉनों की गति को कम करने के लिए, द्रुत न्यूट्रॉनों को गति को कम करने के लिए। पृथ्वी की प्रॉपर्टी में सबसे बहुत बहुलतायत यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में तत्व कौन सा है? बताइएगा आंसर। सबसे ज़्यादा बहुत बहुलतायत तत्व कौन सा है पृथ्वी की प्रॉपर्टी पर? सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन कौन सा होता है? वेरी गुड, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन होता है। तत्वों में जिसमें से विभिन्न नाभिकीय आवेश परंतु समान द्रव्यमान होता है उसे क्या कहते हैं? तत्वों जिसमें विभिन्न नाभिकीय आवेश, हाँ जी बिल्कुल सही जवाब, जिसमें समान द्रव्यमान हो, समान द्रव्यमान यानी द्रव्यमान समान यानी भो यानी होना चाहिए समभारिक। ओके, केंद्रक का केंद्रक इसके न्यूक्लियॉन से गठन में क्या होता है? द्रव्यमान में घटाव होता है। ओजेलिक अम्ल घोल के विरुद्ध कास्टिक सोडा घोल का अनु, अनुपालन के लिए अच्छा सूचक क्या है? तो फेनाप्थ फेनाप्थलीन कहलाता है। फिर से बताते हैं, ओजेलिक अम्ल घोल के विरुद्ध कास्टिक सोडा घोल का अनुमान अनुपान या अनुपापन अनुमापन कहते हैं, यानी उसको के लिए अच्छा सूचक क्या है? तो फेलोप्थेलिन कहते हैं। यदि एक लोहा तार को कॉपर सल्फेट के घोल में रखा जाता है तो क्या तांबा अवशोषित होगा? इसमें तांबा अवशोषित होगा। चलिए इस केमिस्ट्री मिक्स से आ रहा है। तो ये जल जल के क्वथनांक को किस तापमान तापक्रम में परिभाषित किया जाता है? जल का वाष्प वायुमंडल के दाब के बराबर होता है। जब किसी घोल को एक अर्ध परागण द्वारा उसके विलायक से पृथक किया जाता है तो इस घटना को क्या कहते हैं? परासन कहते हैं। जब स्नेह कोलाइड को किस रूप में जाना जाता है? तो द्रव स्नेह के रूप में जाते हैं। पुरातात्विक खोज को दिनांकित करने में कौन से तत्व का संभारिक का प्रयोग होता है? तो कार्बन का यूज होता है। हीरा क्या है? शुद्ध कार्बन है, एक हीरा शुद्ध कार्बन है। इलेक्ट्रॉन का हानि उपचयन है। एक सेल के एनोड पर प्रक्रम होता है उसे क्या कहते हैं? उपचयन कहलाता है। ठीक है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने में समर्थ एक मुक्त जीवित जीवाणु कौन है? तो ओजोटोबैक्टर कहलाता है। फफूंदी में संचित पदार्थ खाद्य पदार्थ क्या है? तो ग्लूकोजन एवं तेल की गोलिका में होता है। सोतने गए होंगे सभी लोग, या इसको धीरे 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 आपको क्वेश्चन आंसर करें, या फिर इस तरह से वन लाइनर फॉर्मेट पे हम बता रहे हैं वो सही है। वन लाइनर ठीक है या फिर ओके जी, ओके आगे बढ़ते हैं। हफीम, हफीम कहाँ से पाया जाता है बताइएगा, आप ही बताइए। अब अब चुप हो गए। हम्म पेज नंबर आपका ग्यारह नंबर, हाँ ये आपका अफीम सिनकोना बीज से प्राप्त होता है। ये अफीम जो कहाँ से पाया जाता है वह पापा इसमें लिया हुआ है सोमनीफरम से पाया जाता है, सिनकोना वृक्ष से, ठीक है, सिनकोना वृक्ष से। आप लोग अफीम पीते होंगे तो पता चल, हाँ सिनकोना से छाल से आपने यूज किया है ना, कभी ट्राई कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, मजाक कर रहे हैं। <laughs> चलिए, प्रकाश संश्लेषण में पहला पहला सोपान क्या है? जल का प्रकाश अपघटन होता है। कोई ग्लाइकोलिसिस एवं क्रेब चक्र के बीच में कड़ी है। एसिटाइलिन एवं सहएंजाइम के में भारत में सबसे बड़ा स्पेंटेरियम कहाँ होता है? तो कोलकाता में होता है स्पेंटेरियम। पक्षियों की हड्डी कैसी होती है बताइएगा? वो बातिल जैसा होता है, वातिल एक जिस पक्षियों का हड्डी होता है वातिल जैसा। मानव मूत्र में कौन सा विटामिन उत्सर्जन विटामिन का उत्सर्जन होता है? तो विटामिन सी का उत्सर्जन होता है। जी बताइए, कुछ बोल रहे थे। विटामिन सी का उत्सर्जन होता है। विटामिन बी सिक्स की कमी से मानव में क्या होता है? अल्परक्तता होता है। बी सिक्स के कारण अल्परक्तता होता है। लाल परिवर्तित परिवर्तित कहाँ से होता है? तो श्वेतासर से माल्टो माल्टोज में होता है। श्वेत श्वेतसार से माल्टोज में होता है। पेप्सिन किसका उदाहरण है? एंजाइम का। पेप्सिन किसका है? एंजाइम का। पित्तरस का मुख्य कार्य होता है वसाओं को एंजाइम द्वारा पाचन करवाना। पित्तरस का और कहाँ पर पाया जाता है बता सकते हैं। एक स्वाभाविक मानव एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है बताइएगा। सांस लेकर के आप काउंट करके बताइए। सेवेंटी टू बार। वो आपका धड़कन की धड़कन, वो धड़कन के लिए मैंने बता दिया था, वो तो एक दिन में। मैंने क्या पूछा, एक स्वाभाविक मानव एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? एक मिनट में। चलिए बता देते हैं, चौदह से अठारह बार लेता है, चौदह से अठारह बार ये रेंज रहेगा। ऑप्शन आप इसमें से अगर कुछ भी मिलेगा, हो सकता है आपको सोलह दे दे, पंद्रह दे दे या सत्रह दे दे, तो चौदह से अठारह के बीच में जो भी ऑप्शन मिलेगा उसको टिक मार के अच्छे से बबल कर लीजिएगा। बबल करने के लिए एक दस रुपये क्या चाहिए?
नहीं अभी आ रहा है, क्लियर आ रहा है अभी। चलिए, किसको रक्त, चलिए आगे बढ़ते हैं। किसको रक्त नहीं है, किसको रक्त नहीं है फिर भी शोषण करता है, वो हाइड्रा होता है। आयोडीन की चयनात्मक संचय कहाँ होता है? तो थायराइड में होता है आयोडीन। आयोडीन एक ये आयोडीन की कमी से ही इसको ग्वाइटर या थायराइड नामक कोई बीमारी हो जाता है, यानी ये संचय कहाँ पर संचय होता है? तो थायराइड में होता है। एक दोलन करते समय सरल लोलक की स्थिति ऊर्जा कहाँ पर अधिकतम होती है? तो कहाँ पर अधिकतम होगी? वो चरम अवस्था में सबसे अधिक होगी। चलिए नेक्स्ट है, एक भूकंप को कोणांक आवृत्ति एवं तीव्रता मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? उसको सिस्मोग्राफ कहते हैं, उसको सिस्मोग्राफ। चलिए आगे बढ़ते हैं। वियाग्रा नामक औषधि किस लिए प्रयोग किया जाता है? पुरुषों की न नपुंसकता मिटाने के लिए किया जाता है। बूझे चूने का रासायनिक नाम है सी एस ओ एच का whole two C sorry C A O H का होल टू, बूझे चूने। एक बिना बुझा हुआ चूना का फॉर्मूला बताइएगा, सी ए सी ओ थ्री, और कोई बताएंगे? सी ए ओ, सही है, अब सही जवाब दे रहे हैं। सी ए ओ, देखिए आपको याद रखने के लिए मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूँ, शायद आपको एग्जामिनेशन में क्लिक कर जाए। वो आपका बिना बुझा हुआ शब्द, यानी बिना बुझा हुआ तीन शब्द आ गए, एक तो बिना बुझा हुआ यानी तीन होगा जो, यानी बड़ा वाला छोटा याद रखेगा तो सी ए ओ होगा, और बुझा चुना होगा जो कि छोटा शब्द है उसका होगा सी ए ओ एच का होल टू। याद रहेगा, एग्जामिनेशन हॉल तक काम हो जाए, उसके बाद याद ना रहे तो कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट है, किसके हृदय में तीन भाग होते हैं? तो मेढक में तीन भाग होते हैं। पेप्सिन किसको बदलता है? प्रोटीन को एमिनो अम्ल में। इन्फ्लुएंजा किसके द्वारा होने वाला रोग है? तो अब वायरस के द्वारा होता है इन्फ्लुएंजा। म्याज क्या है? एक सलकंद है, यानी बल्ब के रूप में सक, ओके, सलकंद के रूप में। प्रकाश संश्लेषण के द्वारा कौन सा गैस उत्सर्जन होता है? तो ऑक्सीजन होता है। प्रकाश संश्लेषण से ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होता है। आंखों में प्रवेश करने वाला प्रकाश का नियम कौन पर, कौन करते हैं? तो रंग पार्ट, रंग पार्ट पहले रिमूव करते हैं फिर वापस आना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन क्या है? एक हार्मोन है। एक पौधे दिन में क्या नि, निकालते हैं हम रात में क्या छोड़ते हैं? तो ऑक्सीजन लेते हैं और ऑक्सीजन, और एक पौधे ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, रात में भी वो ऑक्सीजन ही छोड़ते हैं, ठीक है, उल्टा है। सूर्य में ऊर्जा का उत्पादन किस प्रकार होता है? तो नाभिकीय संलयन के द्वारा होता है। एक पिको कितने सेकंड के बराबर होता है? दस पावर माइनस बारह सेकंड के। हाइड्रोजन के परमाणु में कौन सा मौलिक कण उपस्थित होता है? तो आपका कौन सा उपस्थित नहीं है? तो न्यूट्रॉन नहीं होता है हाइड्रोजन के परमाणु में। परमाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी किरणें अना अनावेशित है, यानी जिसमें अनावेश यानी आवेश है ही नहीं, तो अल्फा किरणें है। सर्वाधिक ऊर्जा तरंगे है आपका दृश्य प्रकाश तरंगे है। जल को जीरो डिग्री से तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर इसका आयतन क्या होगा? आयतन इसका घटेगा। अच्छा, और चार डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या होगा? फिर उसका आयतन घटता जाएगा, चार डिग्री के बाद वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। और चार डिग्री सेंटीग्रेड पर घनत्व तो सबसे अधिक होता है, डेंसिटी जिसको कहते हैं, और वॉल्यूम सबसे मिनिमम रहेगा, आयतन मिनिमम रहेगा। फॉरेन फ़ारेनहाइट एवं सेल्सियस पैमाने पर कौन सा तापक्रम समान रहता है? तो माइनस चालीस डिग्री याद रखिएगा, माइनस चालीस डिग्री, ना तो सेंटीग्रेड लगाना ना फ़ारेनहाइट ना केल्विन इसमें लगाना, सिर्फ माइनस चालीस डिग्री दोनों समान रहेगा। प्रकाश वर्ष क्या है? खगोलीय दूरी का माप है। चंद्र ग्रहण के दौरान क्या होती है? धरती पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच में आ जाती है। चंद्र ग्रहण के समय क्या हो जाती है? धरती बीच में आ जाती है। किसके बीच में? तो चंद्रमा और, और पृथ्वी को। तो ये गाना भी याद रखिएगा, कभी खुशी कभी गम का है, सूरज हुआ मध्यम चांद जलने लगा, इस तरह से याद रखिएगा। यानी कि चंद्रमा चंद्र ग्रहण कब आएगा? तो धरती बीच में आ जाएगा, तो चंद्र और सूर्य और चंद्रमा के बीच में। सूर्य ग्रहण के दौरान क्या होती है? तो चंद्रमा और पृथ्वी के, चंद्रमा जो है पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाती है, सूरज बीच में आ जाती है। तो फिर से एक बार बता देते हैं ताकि याद रहेगा। चंद्र ग्रहण के समय क्या होती है? सूरज और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ गई आपकी, ठीक है, यानी धरती आ गई। और सूर्य ग्रहण के समय में आपका चंद्रमा जो है पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाती है। सूर्य हमेशा एक ही जगह पर रहता है, सूर्य कहीं बदलता नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पृथ्वी और आपका चंद्रमा है चेंज होती है। जब चंद्रमा बीच में आ जाएगी तो सूर्य ग्रहण आ जाएगा, जब पृथ्वी बीच में आएगी तो चंद्र ग्रहण आ जाएगा। याद रहेगा? यस नो में भी ओके। चलिए, पृथ्वी की सतह पर पलायन गति कितनी है? 11.2 मीटर पर सेकेंड या kilometre per second? Very good, unit इसमें जरूर याद रखिएगा क्योंकि 11.2 सबको याद रहता है, लेकिन गलती से आप किलोग्राम या मीटर पर सेकंड लगा दीजिएगा तो गलत हो जाएगा। एस चंद्रशेखर को भौतिकी किस विद्या के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो खगोल विद्या के लिए दिया गया था, खगोल भौतिकी एस चंद्रशेखर जी को। जंग लगने पर लोहे का भार क्या बढ़ेगा? तो लोहे का भार बढ़ जाएगा, भार उसका बढ़ जाएगा। चूने की पुताई से उत्पन्न चमक किसके बनने से होती है? चूने की जो पुताई हम करते हैं, घर पर पुताई करते हैं, वो किसके उपस्थिति से होती है? कैल्शियम कार्बोनेट के कारण होता है। चूने की पुताई से उत्पन्न चमक जो होता है एकदम चमकदार लगता है, एकदम शीशे जैसा चमकना शुरू हो जाता है, तो कैल्शियम कार्बोनेट के कारण होता है।
और उसने उसका रिएक्शन याद रख लीजिएगा, केमिस्ट्री का नाइन्थ क्लास में आपका है, एक बार देख लीजिएगा। मोमबत्ती का जलना कौन सा परिवर्तन है? तो रासायनिक परिवर्तन है। बायोगैस का प्रमुख अवयव क्या है? तो मीथेन है। ऊर्जा का नवीकरण स्रोत क्या है? तो सूर्य है। विटामिन बी टू यानी बी टू का क्या है? तो रिबोफ्लेविन कहलाते हैं। और ये सारे विटामिन आज मैंने डिस्कशन किया था लगभग दो घंटे तक का, उसको एक बार ऑडियो फॉर्मेट में सुन लीजिएगा जरूर। इसी से संबंधित मैं आपको क्लास लूँगा आफ्टर अर्चना जी के बाद। नौ दस हो गया है, इसके बाद दो क्वेश्चन के बाद आपको मौका देंगे। दूध में कौन से प्रोटीन उपस्थित होता है? कैसिन। श्वेत क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? दूध के। भोपाल गैस घटना में सर्वाधिक विषैली गैस कौन सी है? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड, एम आई एस के शॉर्ट फॉर्म में याद रखिएगा। ओवर टू अर्चना जी।